ये किसान लड़ रहे हैं सामने आके, ये एक चीज़ है, लेकिन ये केवल किसानों का आंदोलन नहीं है, ये सभी के लिए, मजदूरों के लिए, महिलाओं के लिए और जो भी बेजमीने लोग हैं, दूसरे लोग हैं, रोटी सबको चाहिए। भाई ये रोटी की लड़ाई है ना। अनाज पैदा कर दिया कि गोदाम छोटे पड़ गए, लेकिन किसान के जीवन के साथ क्या खिलवाड़ हुआ यहाँ पे, उनके ऊपर इतना कर्जा लद गया, उनके ऊपर जो है आत्महत्या तक की नौबत आ गई और अब उनको उजाड़ने का इंतजाम इन तीन काले कानूनों के माध्यम से किया जा रहा है। मोदी सरकार का ये अपना इतिहास है, रिकॉर्ड है कि जो भी उनकी मतलब नीतियों को, उनके कानूनों को चुनौती देता है तो वो उसको लांछित करते हैं। उसको लांछित करके कभी कहेंगे कि ये तो भाई खालिस्तानी है, ये आतंकवादी है, ये मतलब माओवादी। हथियार आजमा रहे हैं एक के बाद एक, यही हथियार उनके हैं लोगों की एकता को तोड़ने के। जो है खिलाड़ी हैं, चाहे वो कल्चरल एक्टिविस्ट हैं, चाहे वो महिलाएं हैं, चाहे वो मजदूर हैं, एक एक तबका जो है वो आके उनके मैदान में डट रहा है, क्योंकि वो जायज लड़ाई लड़ रहे हैं, वो अपने पेट की लड़ाई नहीं लड़ रहे, वो हमारे भविष्य के लिए लड़ रहे हैं, वो हमारी खाद्य सुरक्षा है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक भीम अवार्डी वॉलीबॉलर खिलाड़ी हूँ हरियाणा से, और हमारी 7 साल से ये मांग हो रही थी कि भाई पेंशन दी जानी चाहिए खिलाड़ियों को, इन्होंने कभी उसका नाम तक नहीं लिया। लेकिन अब जब खिलाड़ी अपने सम्मान वापस करने लगे किसान आंदोलन के हक में, तो अभी 25 दिसंबर को घोषणा कर दी कि वो भीम awardee, Dhyanchand awardee, Arjun awardee Haryana के उन सबको पेंशन देंगे। मतलब अचानक उनको ये याद आ गया। मतलब घरों में बच्चों को, पशुओं को, बुजुर्गों को, सबको संभाले हुए थी, अब वो भी संभाल रही है और मोर्चों पे भी आके कंधे से कंधा मिला रही है।
किसान आंदोलन जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा है, लगातार कारवां बढ़ता जा रहा है। आज हमारे साथ मौजूद है अंतर्राष्ट्रीय प्लेयर है हरियाणा से जगमती सांगवान। उनसे जानने का प्रयास करते हैं। वो आज शाहजहांपुर बॉर्डर पर पहुंची है इन किसानों का हौसला बढ़ाने के लिए, क्योंकि लगातार किसान यहाँ पर जुड़ रहे हैं। पहले तो आपका स्वागत।
हाँ, मैं जगमती सांगवान, अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति की तरफ से आज हम यहाँ पे किसान आंदोलन का समर्थन करने आए हैं। और ख़ास तौर पे ये जो हमारा शाहजहाँपुर बॉर्डर पे जिस तरह का मोर्चा टफ कंडीशंस में लगाया गया है, तो आज ट्रैक्टर मार्च होने के बावजूद हमें ये लगा कि हमें अपने इन भाइयों के साथ खड़ा होना चाहिए। और कुल मिला के हम ये कहना चाहते हैं कि ये किसान लड़ रहे हैं सामने आके, ये एक चीज़ है, लेकिन ये केवल किसानों का आंदोलन नहीं है, ये सभी के लिए, मजदूरों के लिए, महिलाओं के लिए और जो भी बेजमीने लोग हैं, दूसरे लोग हैं, रोटी सबको चाहिए। भाई ये रोटी की लड़ाई है, ये खाद्य सुरक्षा की लड़ाई है। और किसानों ने जब देश ने उनको कहा कि भाई अपने देश को अनाज चाहिए, जय जवान जय किसान का नारा दिया जिस समय पे, उन्होंने इतना अनाज पैदा कर दिया कि गोदाम छोटे पड़ गए, लेकिन किसान के जीवन के साथ क्या खिलवाड़ हुआ यहाँ पे, उनके ऊपर इतना कर्जा लद गया, उनके ऊपर जो है आत्महत्या तक की नौबत आ गई और अब उनको उजाड़ने का इंतजाम इन तीन काले कानूनों के माध्यम से किया जा रहा है। क्योंकि पहले से ही मतलब एक जो किसान है वो 20,000 रुपये सालाना आमदनी है उसकी, जो असल में जो क्लास 4 एम्प्लॉय हैं उनसे भी नीचे जो दिहाड़ीदार मजदूर जो हैं उनसे भी एक तरह से कहें तो नीचे का जीवन स्तर, लाइफ स्टैंडर्ड उसका जो है वो जीने को मजबूर।
तीन काले कानून लाए गए, उसके बाद तरह तरह की बातें जो है लगातार सामने, कभी उग्रवादी कहा गया, कभी आतंकवादी कहा गया, कभी ये कहा गया भाई ये तो पिज्जा बर्गर खाते हैं, बहुत सारी ऐसी अनर्गल बातें कही गई जो कहीं ना कहीं धरातल पर मौजूद नहीं थी। उसको लेकर आप क्या कुछ कहेंगे?
हम यही कह रहे थे कि किसान जब आत्महत्या करने को मजबूर हो गए, कर्जे के नीचे दब गए, अब मरता क्या नहीं करता, वो बोलेगा। और वो तो मोदी सरकार का ये अपना इतिहास है, रिकॉर्ड है कि जो भी उनकी मतलब नीतियों को, उनके कानूनों को चुनौती देता है तो वो उसको लांछित करते हैं। उसको लांछित करके कभी कहेंगे कि ये तो भाई खालिस्तानी है, ये आतंकवादी है, ये मतलब माओवादी है, ये सब। और फिर उसके साथ साथ वो डिवाइड एंड रूल का भी हथियार उनका जो है वो चलाते हैं और वो अपने हथियार आजमा रहे हैं एक के बाद एक, यही हथियार उनके हैं लोगों की एकता को तोड़ने के जो है। लेकिन खुशी की बात यह है कि इस किसान आंदोलन के अंदर उनके ये जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी, ये लांछित करने का जो उनका रिकॉर्ड है, ये सारी उनके प्रपंच जो है ये विफल होते जा रहे हैं। और दूसरी तरफ किसानों के हक में एक के बाद एक, चाहे वो खिलाड़ी हैं, चाहे वो कल्चरल एक्टिविस्ट हैं, चाहे वो महिलाएं हैं, चाहे वो मजदूर हैं, एक एक तबका जो है वो आके उनके मैदान में डट रहा है, क्योंकि वो जायज़ लड़ाई लड़ रहे हैं, वो अपने पेट की लड़ाई नहीं लड़ रहे, वो हमारे भविष्य के लिए लड़ रहे हैं, वो हमारी खाद्य सुरक्षा के लिए लड़ रहे हैं। लेकिन ये जो सरकार है को शाम दाम दंड भेद हर तरह के ये जो हथियार जो है वो प्रयोग करिए। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक भीम अवार्डी वॉलीबॉलर खिलाड़ी हूँ हरियाणा से, और हमारी 7 साल से ये मांग हो रही थी कि भाई पेंशन दी जानी चाहिए खिलाड़ियों को, इन्होंने कभी उसका नाम तक नहीं लिया। लेकिन अब जब खिलाड़ी अपने सम्मान वापस करने लगे किसान आंदोलन के हक में, तो अभी 25 दिसंबर को घोषणा कर दी कि वो भीम awardee, Dhyanchand awardee, Arjun awardee Haryana के उन सबको पेंशन देंगे। मतलब अचानक उनको ये याद आ गया। मतलब ये कोई सम्मान नहीं है।
कितने साल से आप पेंशन की लड़ाई लड़ रहे थे?
7 साल से लड़ रहे थे हम लड़ाई जो हर कभी नाम तक नहीं लिया था इन्होंने, लेकिन इस समय पे वो घोषित कर रहे हैं, तो ये कोई सम्मान नहीं है, ये अब उनका मुंह बंद रखने का इनाम है एक तरह से।
हरियाणवी भाषा में आप किसानों के फेवर में क्या कुछ कहना चाहेंगे, मोदी सरकार को क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हम यह कहना चाहेंगे भाई बहुत सही जगह पर डट रहे हो, सारे मोर्चा पर तगड़े रहो और किसी भी तरह से जो हरियाणा के नागरिक जो हैं, तुम्हारे बहन भाई जो हैं, परिवार जो हैं, वो आपका सिर नीचा नहीं होने देंगे। आप डटे रहो मोर्चों के ऊपर, किसी चीज़ की कमी नहीं आने देंगे। बस ये है कि हम अपनी एकता को कायम रखें और एकता को और ज़्यादा मजबूत बनाएं। उसमें महिलाएं चाहे हैं, चाहे बेज़मीने लोग हैं, उन सबको इस आंदोलन के साथ जोड़ने की ज़रूरत है, क्योंकि जितने जन आधार पे हम आज लड़ रहे हैं उस पे जो सरकार जो है वो झुकने को तैयार नहीं है। तो चुनौती हमारे सामने ये है कि हम हमारे बहन भाइयों के और ज़्यादा तबकों को इस आंदोलन में खींचा और वो एक काम हम करेंगे।
सबसे ज़्यादा शुरुआत पंजाब ने की, फिर हरियाणा साथ आया, फिर राजस्थान, महाराष्ट्र, धीरे धीरे बहुत सारे राज्य अब आ रहे हैं, काफ़ी राज्यों के नाम अब आने शुरू हो चुके हैं। महिलाओं का योगदान शुरुआत में थोड़ा कम था, लेकिन अब जैसे जैसे महिलाओं की आवश्यकता पड़ी, हम बात करें अगर रसोइयों की तो खाना बनाने में महिलाएं सबसे आगे हैं, कंधे से कंधा मिलाकर खेतों में काम कर रही हैं और अब यहाँ पर भी आंदोलन में कंधे से कंधे मिलाकर महिलाओं के लिए जिस प्रकार से महिलाओं ने ये आक्रोश जताया, इसके लेकर आप क्या कुछ कहेंगे?
इस पे हम ये कहना चाहते हैं कि देश का महिला आंदोलन पिछले 25-30 साल में अगर उनकी इन्वेस्टमेंट को देखा जाए तो सबसे ज़्यादा एक मुद्दे पे उन्होंने खून पसीना पार्लियामेंट के सामने जो है वो बहाया है, और वो है देश में खाद्य सुरक्षा होना चाहिए, राशन डिपो सही चलने चाहिए और किसानों को जो है वो मिनिमम नहीं मैक्सिमम मतलब प्राइस पे उसकी फसल खरीदी जानी चाहिए। और आज वो महिलाएं जो हैं अलग अलग जगहों के ऊपर, जब किसान यहाँ पे मोर्चों पे आए हुए हैं तो वो घरों में बच्चों को, पशुओं को, बुजुर्गों को, सबको संभाले हुए थी। अब वो भी संभाल रही है और मोर्चों पे भी आके कंधे से कंधा मिला रही है। और ये जो इस तरह की भागीदारी है अलग अलग तबके महिलाओं के, नौजवान लड़कियां आ रही हैं, मजदूर महिलाएं आ रही हैं, किसान महिलाएं आ रही हैं, उसमें जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वेमेन की जो हैं, स्पोर्ट्स पर्सन है, कल्चरल एक्टिविस्ट है, वो सब आ रही है। इस समर्थन को देखते हुए आने वाली 18 जनवरी को महिला किसान दिवस भी घोषित किया गया है किसान आंदोलन के द्वारा, और इसलिए ये बहुत ही शुभ संकेत है। और इसी तरह से मतलब खेत मजदूर दिवस भी जो है वो घोषित करना चाहिए, ताकि उनके सबके जो सरोकार हैं वो हमारी एकता को और मजबूत बना दें।
लगातार बीजेपी अपने IT cell के जरिए, नेशनल मीडिया के जरिए किसानों के इस आंदोलन को बदनाम करने में लगी हुई है और किसानों के आंदोलन को तोड़ने में, जैसा आपने कहा भी, बीजेपी का शुरुआत से प्रोपगंडा रहा है, किसी भी आंदोलन को कुचलने के लिए उसमें फूट डालते हैं, दो भाग करते हैं उनके, इसको लेकर आपके कुछ क्या कुछ कहेंगे?
जो बीजेपी का IT cell है, आज ये पूरा देश जानता है कि वो एक मतलब सफ़ेद को काला पोतने वाला काम करने के वो लीडर हैं एक तरह से। कोई भी इंडिविजुअल हो, उसमें चाहे महिलाएं हो, सबको ट्रोल करना, अश्लील भाषा का उनके प्रति प्रयोग करना और जो भी बीजेपी की नीतियों को क्रिटिकली देखता है उन सबको जो है वो उनके मुंह पे काली पोतने के काम मतलब करते आए हैं। और इसी तरह से वो किसान आंदोलन को लेकर भी ये काम जो है अपना कालिख पोतने वाला उनके मुंह पे वो उसके अंदर मशगूल है। लेकिन ये खुशी की बात है कि पहली बार देश के अंदर ऐसा मंजर देखने को मिल रहा है कि हमारे बहन भाई जो हैं वो उनके इन प्रपंचों में फंस नहीं रहे, बल्कि एक के बाद उनको एक उनको विफल करते जा रहे हैं और अपनी एकता को और ज़्यादा मजबूत करते जा रहे हैं।
जैसे आज देश भर में Tractor Rally का आयोजन था, अब आगे 26 जनवरी को परेड का कार्यक्रम कहा गया है, कितनी तैयारी है आप लोगों की?
हाँ, हमें ये लगता है कि आज का जो Tractor Rally का जो प्रोग्राम था उसमें किसानों ने बहुत ही अलग अलग तरीके से, महिलाएं किसान भी हैं उसमें, नौजवान भी हैं हमारे, सब ने बड़े चाव के साथ उसमें भागीदारी करी है और बहुत ही अनुशासित तरीके से करी है। इसी तरह से 26 जनवरी जो है, 26 जनवरी को उन्होंने घोषणा की है कि भाई वो अपना मतलब जो गणतंत्र दिवस सरकार मनाएगी उसके पैरेलल जो है किसान जो है जिस तरह का गणतंत्र दिवस वो देखना चाहते हैं वो अपना उसका एक नज़ारा इस देश के सामने पेश करेंगे। और हमें पूरी ये अपेक्षा है कि उसमें देश का हर गली नुक्कड़ का हर नागरिक जो है वो दिली तौर पे, भावना के तौर पे, शारीरिक रूप से उस गणतंत्र दिवस के प्रोग्राम में किसानों के आह्वान के अंदर जो है वो शिद्दत के साथ जो शामिल रहेगा और निश्चित रूप से ये इस सरकार के लिए जो है उसके कफन में कील का काम करेगा।
ये थे हमारे साथ अंतर्राष्ट्रीय महिला खिलाड़ी, जो पूर्व खिलाड़ी है, जो भीम अवार्डी है, हरियाणा का सबसे बड़ा खेल अवार्ड जो है भीम अवार्डी होता है, जो इन्हें मिला हुआ है। और ये इन्होंने साफ कर दिया है कि जिस तरीके से धीरे धीरे किसानों का जमावड़ा बढ़ता जा रहा है, किसानों का आक्रोश बढ़ता जा रहा है, ये स्पष्ट है कि आज सिर्फ Tractor Rally का आयोजन हुआ है। अगर 26 तारीख तक हमारी मांगें नहीं मानी गई तो हम लाल किले तक भी पहुंचेंगे और अपना अलग झंडा फहराएंगे।